दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने देखा कि Groww एप्लीकेशन में अपना डीमैट अकाउंट कैसे ओपन करते हैं। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप Groww एप्लीकेशन की मदद से किसी भी कंपनी के शेयर को बाय कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं। दोनों ही चीज़ें आज आपको इस वीडियो में लाइव करके बताऊंगा, तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा। चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले Groww एप्लीकेशन ओपन करूंगा और यहाँ पर Groww पिन डाल के या फिर फिंगरप्रिंट इंटर करके मैं Groww के होम पेज में आ गया हूँ। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर निफ्टी 50 और सेंसेक्स दोनों ही यहाँ पर शो हो रहे हैं। इसके जस्ट नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक्स इन न्यूज़, यानी कि आज के दिन जो भी स्टॉक्स न्यूज़ में चल रहे हैं उनको यहाँ पर दर्शाया गया है। इसके जस्ट नीचे टॉप गेनर्स, जो कि आज के अच्छे परफॉर्मेंस देने वाले जो निफ्टी में हैं, वो यहाँ पर शो कर रहे हैं टॉप गेनर्स में। और वहीं टॉप लूजर्स जस्ट इसके नीचे, जो कि आज का बहुत ही गंदा परफॉर्मेंस है। मार्केट स्टार्ट होते होते हो सकता है बाद में अच्छा हो जाए। तो अभी फ़िलहाल कुछ इस तरह का हाल चल रहा है मार्केट में। चलिए ऊपर की तरफ चलते हैं और यहाँ पर डैशबोर्ड में देखते हैं कि हमने कौन-कौन सा शेयर्स बाय करके रखा हुआ है पहले से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ मैंने चार शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, जेल इंडिया, श्री रेणुका शुगर और अदानी पावर और एनएमडीसी। तो अभी इनमें से मैंने दो टो को सेल में लगाया हुआ है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी शेयर को बाय कैसे किया जाता है। तो चलिए हम यहाँ पर से जेल इंडिया के शेयर को बाय करते हैं। तो जिस भी शेयर को बाय करना है यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है और यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। सिंपली यहाँ क्लिक करने के बाद आपको उस शेयर का डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ग्राफ भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, प्राइसिंग वगैरह, और नीचे बहुत सारा इसका डिटेल्स आप परफॉर्मेंस वगैरह देख सकते हैं। टू डेज़ लो हाई कितना है, बावन वीक में लो हाई कितना है, और इसका मार्केट डेप्थ वगैरह नीचे की तरफ आप यहाँ पर, चलिए मैं स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप इसका मार्केट डेप्थ वगैरह देख सकते हैं कि कितना परसेंट लोग बाय कर रहे हैं और कितना परसेंट लोग सेल कर रहे हैं। यहाँ पर एनालिटिक्स देख सकते हैं पूरा इस जेल इंडिया का, मतलब हर पर्टिकुलर शेयर के नीचे आपको इस तरह से डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर इसका फंडामेंटल्स आप चेक कर सकते हैं, फाइनेंशियल्स देख सकते हैं, यहाँ पर कौन-कौन से ईयर में कैसा परफॉर्मेंस रहा है। तो पूरी तरह से आप इस जेल इंडिया के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब ऊपर की तरफ चलते हैं। यहाँ पर तो बहुत सारी डिटेल्स आपको देखने को मिलेगी। चलिए यहाँ पर सिम-, सिंपली यहाँ पर बाय करके देखते हैं। तो यहाँ पर बाय पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेगा। तो पहला है यहाँ पर डिलीवरी या फिर इंट्राडे, दो तरह का टाइप है। अगर आप सेम डे खरीद के सेल करना चाहते हैं तो इंट्राडे करें, और डिलीवरी में अगर लेना चाहते हैं तो बहुत दिन के लिए आप इसको रख सकते हैं। तो डिलीवरी में रहने देता हूँ। दूसरा यहाँ पर आपको बीएसई और एनएसई किसी का भी शेयर आप बाय कर सकते हैं, दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। और नीचे आपको प्राइस में आपको मिल जाएगा मार्केट और एक लिमिट, ठीक है। तो अगर आप मार्केट प्राइस में लेना चाहते हैं तो मार्केट में जो प्राइस चल रहा है सेम प्राइस में आपको मिलेगा। अगर आप यहाँ पर लिमिट सेट कर देंगे तो आप जिस लिमिट पर सेट करेंगे वहाँ पर अगर प्राइस आएगा तो आपका बाय होगा। क्वांटिटी में 16 शेयर हम बाय करना चाहते हैं, सिंपली बाय पर क्लिक किए और मार्केट प्राइस पर हमने बाय कर लिया।
अब आप यहाँ पर क्लिक करके ऑर्डर डिटेल्स चेक कर सकते हैं।
तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जेल इंडिया का शेयर बाय किया जो कि 144 शेयर था और 16 शेयर और लिया तो 160 शेयर मेरे पास हो चुके हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको किसी भी शेयर को बाय करना होता है। चलिए अब मैं किसी भी शेयर को सेल करके बताता हूँ। तो चलिए अब अदानी के एक शेयर को सेल करना है तो सेल पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर क्वांटिटी डाल दीजिए कि कितना शेयर आप सेल करना चाहते हैं। आपके पास टोटल देखिए यहाँ पर 45 शेयर है, तो 45 से ज़्यादा शेयर तो सेल नहीं कर सकते। तो 45 शेयर पूरा सेल कर सकते हैं या फिर उससे कम भी शेयर कर सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इंटर कर लेते हैं जितना भी शेयर हमको सेल करना है। तो हम लोग पूरा 45 शेयर अभी सेल नहीं करेंगे, सिर्फ डेमो के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो चलिए एक शेयर मैं सेल करके यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर शेयर नंबर्स ऑफ शेयर्स को कम कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से इसको नंबर्स ऑफ शेयर्स वन कर देता हूँ। और अब मैं मार्केट प्राइस पर, सॉरी यहाँ पर लिमिट लगा के दिखाता हूँ पहले तो मैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पर लिमिट लगा देता हूँ, इसके बाद देखते हैं कि लिमिट लगाने के बाद कैसा होता है ऑर्डर प्लेस, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए अभी जो प्राइस चल रहा है नाइन्टी नाइन रुपीज़, तो इसको हम बढ़ा के कर देते हैं हम, क्योंकि जब हंड्रेड पॉइंट नाइन रुपीज़ होगा ना तब ये शेयर सेल करना है मुझे, ठीक है। तो इतना इंटर करने के बाद अमाउंट सेल पर क्लिक कर देना है, अब आपका ऑर्डर प्लेस हो गया है। जब भी शेयर अगर नाइन हंड्रेड पॉइंट नाइन को अगर क्रॉस करेगा उसके बाद आपका शेयर सेल हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी पेंडिंग में आपका सेल लगा हुआ है, ठीक है। आपका यहाँ पर सेल ऑर्डर के लिए लग गया है। जब भी शेयर का प्राइस उतना तक जाएगा तो सेल हो जाएगा। अब इसको कैंसिल कर देते हैं क्योंकि शेयर का प्राइस तो अभी जाने से रहा, तो कंफर्म कैंसिल कर देते हैं और उसके बाद हम यहाँ से मार्केट प्राइस पर ही सेल करके आपको दिखाते हैं डेमो के लिए, ठीक है। तो फिर से हम इसी अदानी शेयर पर क्लिक कर लेते हैं एक बार और सेल पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी में एक ही शेयर मैं सेल करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो एक ही शेयर नंबर ऑफ क्वांटिटी रहने देता हूँ और सेल पर क्लिक कर देता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं सेल सक्सेसफुल हो गया है, मतलब एक शेयर हमने सेल कर दिया है अदानी पावर का मार्केट प्राइस पर ही, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अदानी शेयर जो मेरे पास 45 शेयर्स थे, जिसमें से एक मैंने सेल कर दिया, तो 44 शेयर मेरे पास अदानी के बचे हैं। तो I hope कि आप भी इसी वीडियो के हेल्प से अपने शेयर को बाय और सेल कर सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पर आप Groww app की मदद से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और गोल्ड वगैरह भी खरीद सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं म्यूचुअल फंड और गोल्ड दोनों का ऑप्शन है। यहाँ पर आप बाय करके अपने डैशबोर्ड में यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं म्यूचुअल फंड का डैशबोर्ड नहीं दिखा रहा हूँ आपको, किसी और वीडियो में दिखाऊंगा।
तो जैसा कि आपने अभी देखा कि Groww एप्लीकेशन की मदद से किसी भी कंपनी के शेयर को बाय करना और सेल करना कितना आसान है। इस वीडियो में मैंने जिस भी कंपनी का शेयर बाय किया है और सेल किया है वो चीज़ किसी के लिए रिकमेंड नहीं है, बल्कि ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि किसी भी कंपनी के शेयर को बाय और सेल कैसे किया जाता है। अगर आप किसी भी कंपनी में पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, किसी भी कंपनी का शेयर बाय करना चाहते हैं, तो उसके लिए पहले आप उस कंपनी के बारे में अच्छे से जान लीजिए, समझ लीजिए, इसके बाद ही अपना पैसा वहां पर इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक Groww एप्लीकेशन पर अपना डीमैट अकाउंट नहीं ओपन करवाया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Groww app का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं अपने Groww एप्लीकेशन को। इसके बाद आप भी अपना इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो पूरा लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।